Hi friends, good morning, welcome to ixamBee. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for your examination. तो शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है 19th and 20th March 2023. So friends, as you all know, I always remind you कि आप BPDR download करो, PDF download करो so that you can, uh, revise it as and when you require it. ये तो पहला चीज़ हो गया। दूसरा चीज़, since this is a, uh, news from the over the weekend, तो ये न्यूज़ थोड़ा सा कम है। Let's begin. सबसे पहला जो न्यूज़ है वो ESMA to penalize European Union bank. I hope ये न्यूज़ आपको याद है। पिछले साल ESMA ने क्या किया था, मैं पूरा स्टोरी आपको एक बार समराइज कर देता हूँ। जो यूरोपियन मार्केट सिक्योरिटी, एसोसिएशन है, ठीक है, यूरोपियन सिक्योरिटी मार्केट एसोसिएशन, इन लोगों ने ये बोला था कि जो इंडियन, इंडिया में यूरोप के बैंक, इंडिया में जो यूरोप के बैंक फंक्शन कर रहे हैं वो CCIL के साथ डील नहीं कर सकते, राइट। CCIL कौन है? CCIL है middleman between banks and the, मतलब बिटवीन दी, uh, क्योंकि देखो ये जो most of the European bank है ना, ये सब पीडी का काम कर रहे हैं, प्राइमरी डीलर्स का काम कर रहे हैं, मतलब ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में डील कर रहे हैं एंड बहुत बड़े ट्रांजैक्शन से डील करते हैं। CCIL being the clearing house in between, you know, in between the transaction, ESMA ने इनको डिरिकॉग्नाइज कर दिया। अब इनको डिरिकॉग्नाइज करने के पीछे भी वजह क्या है, ESMA ने ये बोला था कि इनको ऑडिट करना है CCIL को, but CCIL is a regulated entity by RBI। तो RBI जिस एंटिटी को खुद रेगुलेट कर रहा है उसको कोई बाहर की रेगुलेटर आके ऑडिट करे, that is not right. So RBI ने क्या कर दिया, डिनाई कर दिया। RBI ने डिनाई कर दिया तो उन्होंने क्या बोला कि हम डिरिकॉग्नाइज करते हैं CCIL को। एक सिंपल सा उन्होंने ये दे दिया। अभी अप्रैल 30 का इसमें डेडलाइन है जहां पे यूरोपियन बैंक को उसको कंप्लाई करना होगा। कुछ दिन पहले आपको याद होगा जो यूरोपियन बैंक इंडिया में फंक्शन कर रहे हैं उन्होंने ESMA को बोला था कि आप हमें और एटलीस्ट 2 साल का टाइम दीजिए, because it would be a very big task जहां पे उनको CCIL को बाईपास करना होगा, राइट। मतलब आज के दिन में let's say they are making a transaction of 2000 crore, ये जो 2000 करोड़ का ट्रांजैक्शन होता है ना, कैश पे नहीं होता है, बिकॉज CCIL उस, उस चीज़ को गारंटी देता है, राइट। जो भी सिक्योरिटी है उस सिक्योरिटी को ट्रांसफर ऐसे लेता है, बीच में CCIL है और पैसे 2 दिन बाद 3 दिन बाद जब भी सेटलमेंट डेट होता है उसको सेटल हो जाता है। अब because CCIL is between them which is a regulated entity by RBI, तो दोनों पार्टी यहाँ पे अच्छे से काम कर रही है। अब ESMA ने आके बोल दिया कि हम सीसीआईएल को रिकॉग्नाइज नहीं करते, तो इसका मतलब यूरोपियन बैंक को अभी सीसीआईएल को बाईपास करना होगा। Every transaction would be a complicated task for European banks now. मतलब उनको पैसे एक बार में ही देना होगा बिकॉज बीच में गारंटी कोई नहीं ले रहा है, right. So that's the thing. But अभी न्यूज़ क्या आया है, उन्होंने बोला है will allow European bank continue doing business with their Indian counter central counterparties even after April 30 by imposing a penal capital charge. मतलब जो बैंक्स बोल रहे थे ESMA को करने के लिए वो उन्होंने मान तो गए, लेकिन उन्होंने बोला एक पीनल कैपिटल चार्ज उन पे अप्लाई करेंगे, राइट। अगेन ESMA मतलब अगर इसको आप इस टर्म्स में सोचो, आपके व्यू के हिसाब से सोचो तो क्या होगा आपका व्यू? मतलब if you want you can write it in the comment section, but what I think is this will create more complexities because अब यूरोपियन बैंक को ट्रांजैक्शन के पीछे एक पीनल कैपिटल चार्ज देना होगा। So it is an added cost to their transaction, right. मतलब जो सिस्टम था वो तो रहेगा, अभी भी बीच में सीसीआईएल रहेगा, इंडियन सीपीसी सीपीपी लिखा है, सीसीपीस लिखा है, राइट, किसी का नाम नहीं लिया है, इंडियन सेंट्रल काउंटर पार्टीज लिखा है, तो मतलब इंडियन सेंट्रल काउंटर पार्टीज मतलब सीसीआईएल ही हुआ जिनको उन्होंने डी रिकॉग्नाइज किया था। सो, अब उनको क्या देना होगा, पीनल चार्जेस देना होगा। अब लेट्स सी कि आगे किस तरीके का न्यूज़ आता है। इस न्यूज़ पे आपको जो भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, पहला चीज़। दूसरा चीज़ ये है कि आप अपने व्यूज़ को लिखो, what do you think about the ESMA, you know, let us have an discussion in the comment section. बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है USB to buy Credit Suisse. आपको याद होगा अपनी क्रेडिट सुइस के बारे में बहुत सारा न्यूज़ पढ़ा होगा कि इंडिया के ग्रोथ रेट के बारे में इन्होंने कुछ बोला तो कभी किसी का रेटिंग इन्होंने चेंज किया। अब ये एक यूबीएस है, ये क्रेडिट सुइस कंपनी को खरीदने जा रही है इन टू बिलियन डॉलर, राइट। कितने में? Two billion dollar. The deal is not yet final, अभी भी डिस्कशन चल रहा है कि वोटिंग पैटर्न क्या रहेगा, कितने का शेयर बिकेगा, everything is on table in front of Credit Suisse. But आगे जाके देखते हैं कि इसमें क्या होता है। But as of the news it's UBS which is a very big bank is going to buy Credit Suisse, right. चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है APDA to organise global millet conference. तो देखो ये जो ग्लोबल मिलेट कॉन्फ्रेंस है, मिलेट को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने क्या नाम दिया है यूनियन बजट में, इट्स श्री अन्ना, ठीक है। तो एपीडीए क्या कर रहा है, एक ग्लोबल मिलेट कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कर रहा है। अब यहाँ पे एक सवाल ये आता है कि एपीडीए कौन है। एपीडीए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के मार्केटिंग का काम करता है, right, and this helps farmer because एक फार्मर या फार्मर का एसोसिएशन जो होते हैं ना, वो इतने छोटे लेवल पे होते हैं, they can't do marketing on their self. Let's say उनको दुबई में सामान बेचना है, उनको ऑस्ट्रेलिया में बेचना है, they can't do it, right. So APDA helps them by organising this type of conference, workshop, है ना, सेमिनार्स वो अलग अलग चीज़ करके लोगों को बताते हैं, ट्रेड फेयर करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंटली ट्रेड फेयर करते हैं, प्रोडक्ट डिस्प्ले करते हैं अलग अलग एयरपोर्ट्स में, अलग अलग जगह पे। So it's very important APDA का role in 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 you know taking Indian millets to the global level. तो देखो यहाँ पे अब उन्होंने क्या किया है, APDA requested 30 potential, uh, potential millet importing countries to send their major buyer for this conference to visit exhibition and travel around the stall of 1000 exhibitors, 100 exhibitors. मतलब देखो कितना बड़ा काम कर रहे हैं APDA। 100 मिलेट एग्जीबिटर्स को अलग अलग कंट्रीज उन्होंने बुलाया, Virtual Trade Fair उन्होंने लगाया जो 24/7 365 डेज चालू रहेगा एंड सो ऑन। अब हम बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है AG Live 2023। तो AG Live 2023 the Millet Challenge, a pitch session for millet based startup organised as a part of Global Shri Anna Conference. क्या है ग्लोबल श्री अन्ना कॉन्फ्रेंस? तो देखो ये मैं बता दूं, पिछले वाले स्लाइड से ये वाले स्लाइड का कनेक्शन है, it's the same news but posted from two different ministries. And ये जो कॉन्फ्रेंस है ना, इसको किसने इनॉग्रेट किया? इसने पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया। The Prime Minister of India have inaugurated it. तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब हम बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है सागर परिक्रमा फेज 4। तो सागर परिक्रमा है फेज 4, ये आज से शुरू होगा। देखो ये आज का मतलब है 18 मार्च, क्योंकि हम वीकेंड का न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो ये 18 मार्च से शुरू हो गया, ठीक है। पुरुषोत्तम रूपाला जो कि मिनिस्टर कंसर्न्ड है, ये अलग अलग स्टेक होल्डर से बात किया है, प्रोग्रेस स्कीम पीएम मत्स्य संपदा योजना के बारे में उन्होंने बात किया है, राइट। तो ये एक एक्टिविटी है ब्लू रेवोल्यूशन की तरफ, जहाँ पे फिशरीज प्रोडक्शन एंड, um, उसके, उसके डेवलपमेंट के लिए काम किया जा रहा है, राइट। चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है broad gauge network of Chhattisgarh. तो देखो रेलवे ने अपने ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी ली है फॉलोइंग दी COP 26 का जो भी डेडलाइन इंडिया ने खुद के ऊपर डिसाइड किया है कि हम इसको पूरा करेंगे। तो net zero carbon emitter by 2023 कौन बनने वाला है? इंडियन रेलवे। तो ऑब्वियसली बात है 2030 तक तो इंडियन रेलवे पूरा बनने वाला है, बट ये तो फेस मैनर पे काम होगा, राइट। तो छत्तीसगढ़ इज 100% इलेक्ट्रीफाइड, राइट। तो छत्तीसगढ़ यहाँ पे क्या हो गया, 100% electrified existing broad gauge network of Chhattisgarh. जो टोटल रूट है पूरे छत्तीसगढ़ में वो पूरा ही इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। And electrification will reduced line haul cost by 2.5 times. मतलब डीजल से जो खर्चा आता था अभी उसके 2.5 टाइम्स कम खर्चा आएगा। बट अगेन मैंने लास्ट टाइम जब ऐसा न्यूज़ आया था तब भी मैंने बताया था ये रियल टर्म्स में जो इलेक्ट्रिफिकेशन है नहीं हुआ है। देखो एक तो है लोकोमोटिव इंजन जो डीजल से चलता है, जो डायरेक्ट कार्बन एमिट करता है, राइट। उस पर कॉस्ट भी इन्वॉल्व है, कार्बन भी इन्वॉल्व है। उसको इलेक्ट्रीफाइड कर देने का मतलब क्या है कि उस जगह का कार्बन डाइऑक्साइड को हटा देना, कॉस्ट को कम कर देना। But on the other hand it's not actually 100% zero carbon emitter.
वो जो बिजली आ रहा है वो बिजली कहीं ना कहीं thermal power power station thermal power station से ही आ रहा है, थर्मल फायर्ड पावर स्टेशन। तो जब आ, कोल जलता है, ठीक है, कोल फायर्ड, जब कोल जलता है तो तब क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड एमिट होता है, ठीक है। तो इससे ये आज का न्यूज़ खत्म होता है। With this we are done for the day. Unfold your potential with ixamBee. All the best and always remember ixamBee helps you prepare 50% faster.